क्या इस कुल्फ़ी को देख करके आप ये कह सकते हैं कि ये मैंने गेहूं के आटे और हल्दी पाउडर की मदद से बनाई है? शायद आपको यकीन ना हो, लेकिन फ्रेंड्स ये बिल्कुल सच है। आज मैंने ये कुल्फ़ी गेहूं के आटे और हल्दी पाउडर की मदद से बना करके तैयार की है। स्वाद इसका ऐसा होगा कि आप बनाने के बाद ही इसको कहेंगे कि वाकई कुल्फ़ी बना करके तैयार की है। और हल्दी कैसे यूज़ करना है जिससे कि हल्दी का बिल्कुल भी टेस्ट ना आए, ये आगे मैं वीडियो में बताऊँगी। तो इसे आप चाहे कुल्फ़ी के रूप में खाएँ या इस तरीके से चम्मच की सहायता से खाएं, दोनों ही तरीके से बहुत ही लाजवाब लगने वाली है। फ्रेंड्स आप इसे एक बार बनाइए ना तो इसमें आपको खोया, मावा, ना ही कोई इसमें मार्केट से क्रीम लानी होगी, ना ही किसी तरीके का कस्टर्डपाउडर। बस गेहूं के आटे और साथ में हल्दी पाउडर की मदद से हम इसमें कलर लाएंगे और टेस्ट बिल्कुल भी हल्दी का नहीं आएगा, इसकी गारंटी मेरी है। तो फ्रेंड्स वीडियो होने वाला है बहुत इंटरेस्टिंग, इसे देखें।
हेलो फ्रेंड्स, मैं निधि, मेरे चैनल hope with nidhi में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स हमेशा की तरह आज भी एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। होप ये वीडियो आपको अच्छा लगे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को।
तो गेहूं के आटे की ये कुल्फ़ी बनाने के लिए सबसे पहले गैस ऑन करके हम एक पैन या फिर कढ़ाई रखेंगे और उसमें ऐड करेंगे ये गेहूं का आटा। तो ये छना हुआ होना चाहिए और जितना आपको चाहिए उतना आप भून सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा ज़्यादा ही यहाँ पे भून रही हूँ। इसे हमें ड्राई भूनना है, यानी कि घी या तेल का यूज़ नहीं करना है और गैस की फ्लेम बिल्कुल लो में भूनना है जिससे कि इसका कलर ना चेंज हो लेकिन कच्चापन पूरी तरीके से निकल जाए। तो हम इसे निकाल लेंगे। तो देखिए आटा हमने भून लिया है। अब हम क्या करेंगे, गैस ऑन करके फिर एक कढ़ाई रखेंगे। तो मैंने वही कढ़ाई रखी हुई है और अब हम इसमें ऐड करेंगे दूध। तो यहाँ पे मैंने लगभग 2 गिलास दूध ऐड किया है। ये दूध कच्चा हो या पक्का कोई फ़र्क नहीं पड़ता है क्योंकि हमें इसे बॉयल ही करना है। तो देखिए दूध धीरे धीरे पक रहा है, यहाँ पे बॉयल होने लगा है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे चलाते रहेंगे, साइड इसके साइड में चला देंगे जिससे कि लगे नहीं। अब हम यहाँ पे आधा कटोरी यानी कि आधी छोटी कटोरी शुगर यानी कि चीनी ऐड कर रहे हैं। आप मीठा अपने हिसाब से रख सकते हैं। और ये आधा चम्मच हल्दी पाउडर। तो हल्दी पाउडर बस हमें आधा चम्मच ही रखना है, इससे कम हो जाए लेकिन ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं करना है, तो इसका कलर आएगा। और उधर दूध पक रहा है, इधर ये मैंने आधा कटोरी नॉर्मल टेम्परेचर का दूध लिया हुआ है। ये दूध गर्म नहीं होना चाहिए, या तो फिर ठंडा हो या फिर नॉर्मल टेम्परेचर यानी कि रूम टेम्परेचर का। और इसमें मैंने 3 चम्मच भुना हुआ आटा ऐड किया है। जो आटा अभी हमने भुना हुआ था वो ऐड किया है यहाँ पे। और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। जो इसमें गुलथियाँ होंगी वो हम ऐसे इस तरीके से फोड़ते हुए इसे मिक्स करके घोल बना के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए आटे का घोल बन चुका है। आप आटा कच्चा भी ले सकते थे, लेकिन उसमें कुल्फ़ी में हमारे कच्चापन ना आए इसलिए हमने आटे को थोड़ा सा भून लिया है। और अब हम क्या करेंगे, जो हल्दी वाला दूध था उसमें ये आटे वाले दूध का जो आटे वाला घोल है वो हम इसमें मिक्स कर देंगे। और जब हम इसे मिक्स करेंगे तब गैस की फ्लेम बिल्कुल लो होनी चाहिए और तुरंत हम चला देंगे, अदरवाइज़ फिर इसमें गुलथियाँ पड़ जाएंगी जो दिक्कत हो सकती है। तो देखिए धीरे धीरे क्या होगा कि ये जो घोल है ये गाढ़ा होने लगेगा। अब हम यहाँ पे लेंगे वनीला एसेंस। तो फ्रेंड्स वनीला एसेंस आप या तो फिर आप बटर स्कॉच एसेंस ले सकते हैं या वनीला। तो मेरे पास दोनों ही थे, लेकिन मैं इसमें वनीला फ्लेवर ऐड करूंगी जिससे कि वनीला फ्लेवर आएगा। तो देखिए लगभग 1 चम्मच हमने वनीला एसेंस ऐड किया है। तो आप विश्वास कीजिए हल्दी ज़्यादा बिल्कुल भी मत ऐड कीजिएगा, हल्दी का फ्लेवर बिल्कुल नहीं आएगा। और आप इसमें एसेंस ज़रूर ऐड करें, अगर एसेंस नहीं है तो फिर आप आटा स्किप करके कस्टर्डपाउडर ऐड करें, लेकिन मैं इसे बिना कस्टर्डपाउडर के बना रही हूँ। तो देखिए जो बैटर है इस तरीके से थिक हो गया है। तो हमने गैस बंद करके इसे निकाल लिया है और इसे थोड़ा सा नॉर्मल टेम्परेचर में आने देंगे। तो धीरे धीरे जो मिक्सचर है और गाढ़ा हो रहा है, आप देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, एक लेंगे ग्राइंडिंग जार और सारा जो मिक्सचर है वो ग्राइंडिंग जार में ऐड करेंगे और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए हमने और तरीके से झाग आ रहा है। जितना हम इसे ग्राइंड कर लेंगे हमारी कुल्फ़ी उतनी ही सॉफ्ट बनेगी, क्योंकि हम इसमें ना तो कोई फ्रेश क्रीम ऐड कर रहे हैं, ना ही कोई कस्टर्डपाउडर वगैरह, बस सिंपल सा दूध, गेहूं के आटे और हल्दी से इसे बना रहे हैं। थोड़ा सा फ्लेवर के लिए हमने इलायची पाउडर ऐड कर दिया है और फिर से हम इसे ग्राइंड करेंगे। तो ये लीजिए हमने इसे ग्राइंड कर लिया है। दो बार हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। ग्राइंड क्या मिक्स ही करना है, क्योंकि ये बहुत ही स्मूथ बैटर रहेगा तो फिर कुल्फ़ी भी उतनी ही स्मूथ बन के तैयार होगी। तो देखिए बहुत ही क्रीमी टेक्सचर वाला घोल तैयार हो गया है। अब हम यहाँ पे आइसक्रीम मोल्ड लेंगे या कुल्फ़ी मोल्ड आप कह सकते हैं, कुल्फ़ी का सांचा। अगर आपके पास में ये नहीं है तो आप इसकी जगह जो पेपर कप आते हैं वो ले सकते हैं या फिर किसी ग्लास में बना सकते हैं। मैं आपको स्टील के ग्लास में भी बना के बताऊँगी। और ये जो बैटर है, मिक्सचर है, ये हम क्या करेंगे इसमें भर देंगे। तो मैं इसका ढक्कन नहीं यूज़ करूँगी कुल्फ़ी मोल्ड का, क्योंकि मुझे स्टिक वाली कुल्फ़ी ज़्यादा पसंद है। और थोड़ा सा बैटर गिर गया था, वो मैं साफ़ करके इसे मैं एल्युमिनियम फॉइल पेपर से इसे कवर कर दूँगी अच्छे से, जिससे कि इसमें आइस क्रिस्टल्स ना पड़ें। तो देखिए बहुत अच्छे से मैंने इसे कवर कर दिया है। और अब मैं एक चाकू की सहायता इसमें बीच में कट लगाऊंगी, क्योंकि यहाँ पे हमें जो आइसक्रीम वाली स्टिक है वो हमें फिक्स करनी है। तो देखिए इस तरीके से मैं कट लगा रही हूँ।
Friends, मेरे चैनल पे एक आइसक्रीम की रेसिपी भी मैंने शेयर की थी, आप लोगों ने उसे बहुत प्यार दिया है, बहुत मिलियंस में आई है वो वाली रेसिपी, तो आप उसे एक बार ज़रूर देखें। उसमें भी मैंने हल्दी यूज़ किया था और बहुत लोगों ने ट्राई किया है, बिल्कुल भी हल्दी का फ्लेवर नहीं आया है। तो प्लीज़ आप एक बार इसे भी मेरे बताए हुए तरीके से बनाएं। तो देखिए इस तरीके से क्या हुआ, हमने इसमें जो आइसक्रीम की स्टिक है वो फिक्स कर दी है। ये वाला जो होल है थोड़ा सा बड़ा हो गया है, जिससे कि आइसक्रीम की स्टिक टेढ़ी है, तो मैं उसे बाद में ठीक करूँगी। अब थोड़ा सा ये घोल और बचा हुआ था, तो इसमें मैंने बारीक कटे हुए थोड़े से बादाम ऐड करके और स्टील के ग्लास में मैं इसे बना रही हूँ। तो देखिए मैंने स्टील का एक छोटा ग्लास लिया है, उसमें इस तरीके से भर के थोड़ा सा टैप टैप कर दिया है और इसे भी मैं फॉइल पेपर की सहायता से अच्छे से कवर कर दूँगी। अगर आपके पास में फॉइल पेपर नहीं है तो आप नॉर्मल एक कोई प्लास्टिक बैग या जैसे पॉलीथीन होती है उसे लेकर के कट करके और इससे कवर कर दें और रबड़ बैंड लगा दें, तो उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो देखिए इस तरीके से हमने क्या किया हुआ है, ये जो होल है ये थोड़ा सा बड़ा हो गया था, तो इसको मैं आइसक्रीम स्टिक निकाल के थोड़ा सा फॉइल पेपर साइड में लगा करके और फिर से एक होल करूँगी, जिससे कि स्टिक जो है टेढ़ी ना रहे। तो ये देखिए मैंने इसमें होल कर दिया है और ये आइसक्रीम की जो स्टिक है मैंने लगा दी है। अब हम इसे रखेंगे फ्रीजर में लगभग 7 से 8 घंटे के लिए, तभी ये अच्छे से जम पाएगी। तो मैंने ओवरनाइट के लिए इसे रख दिया है और चलिए दिखाते हैं मॉर्निंग में ये कैसी जमी है। तो मैंने इसे देखिए दोपहर में निकाला हुआ था, मैं खाना खाने के बाद यानी कि लंच के बाद इसे खा रही हूँ। तो पहले जो ग्लास में जमाई हुई थी उसको देख लेते हैं, तो अच्छे से जम गई है। मैंने थोड़ी देर पानी में इसे रखा है जिससे कि अच्छे से निकल जाए। तो देखिए एक प्लेट ली है और उसमें इस तरीके से करके इसे निकालने की कोशिश करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये निकल आई है। मैंने पानी में कुछ ज़्यादा देर ही रख दिया था और गर्मी इस समय बहुत ज़्यादा है तो फटाफट ये पिघल रही थी, तो मैं इसे कट कर रही हूँ। आप देखिए बहुत लोगों को स्टिक में खाना अच्छा नहीं लगता है, तो आप उन्हें चम्मच की सहायता से इस तरीके से दे सकते हैं कट करके। तो ये देखिए हमारी जो कुल्फ़ी है बनके तैयार है, इसे हम गार्निश करेंगे। तो फ्रेंड्स आप हल्दी इसमें कम डालें, एसेंस ज़रूर डालें। अगर एसेंस नहीं है आपके पास में तो फिर आप इसे कस्टर्डपाउडर की सहायता से बनाएं। फिर आप आटे का जो प्रोसेस है, आटा ऐड करना, वो स्किप कर दें। कोई नहीं कहेगा कि ये मैंने जो कुल्फ़ी है वो गेहूं के आटे से बनाई हुई है। तो अब हम ये वाली देख लेते हैं जो हमने मोल्ड में भरी हुई थी, तो इसे भी हम हटा देंगे फॉइल पेपर को और देखते हैं ये कैसी बनी है। वाह, देखिए कितनी बढ़िया दिख रही है, कलर इसका कितना अच्छा आया है। तो इसे भी थोड़ी देर हम पानी में रखेंगे और इसे इस तरीके से निकालने की कोशिश करेंगे। बहुत ज़्यादा तेज़ी से स्टिक को नहीं खींचेंगे, अदरवाइज़ कुल्फ़ी रह जाएगी मोल्ड में और जो स्टिक है आ जाएगी हाथ में। तो देखिए आसानी से घुमाते हुए हम इन्हें निकाल रहे हैं। तो धीरे धीरे ये पिघलने लग रही है और गर्मी भी बहुत ज़्यादा हो रही, तो देखिए पिघल रही है लेकिन आसानी से निकल भी जा रही है।
तो यहाँ पे देखिए सारी जो कुल्फ़ी हैं वो हमने एक प्लेट में निकाल ली है। ये देखिए, है ना, तो बहुत ही आसानी से निकल जाती है। और ये देखिए अब हम इसे थोड़ा सा गार्निश करेंगे। तो गार्निश करने के लिए मैंने थोड़ा सा बारीक कटे हुए पिस्ता लिया है, थोड़ा सा आप बादाम भी ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे मेरे पास सिल्वर वाले दाने रखे हुए थे तो मैंने उससे इसे गार्निश किया है। तो आप भी बनाइए, एंजॉय कीजिए, घर में सभी को खिलाइए और सबसे पूछिएगा कि ये मैंने कैसे बनाई है। तो देखना अगर जिसे पता नहीं होगा वो बिल्कुल भी नहीं कहेगा कि ये गेहूं के आटे से और हल्दी पाउडर से बनाई हुई है। तो आप एक बार इसे ट्राई कीजिए। और हाँ, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करने में बिल्कुल भी कंजूसी मत कीजिएगा। और कुल्फ़ी बनाने के बाद अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, मुझे उम्मीद है आपको पसंद ज़रूर आएगी। और बताए हुए जो मेरे इंस्ट्रक्शन हैं उन्हीं को फॉलो कीजिएगा, कुल्फ़ी बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होगी। इस तरीके से सर्व कीजिए। और हाँ, आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thanks for watching.